लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए बीजेपी नेता विधाय गनेशनाइक ने आज मनपायुक से मुलाकात की और माइडिसी में बंद पड़े आक्सिजन प्लांट को कोरोना मरीजों के लिए फिर चालू करने की मांग की गनेशनाइक ने जोड़ दे कर कहा कि अधिया से प्लांट रियक्टिवेट किये जाते हैं तो इस से आक्सिजन की किल्लस से जूज रहे कोरोना मरीजों की जान बचाने में मदद मिलेगी गनेशनाइक ने वैक्सिन उत्पादन के लिए माईडीसी की कमपनियों को भी परमिसन दिलाने की अपील की ताकि सभी नागरिकों को फ्री वैक्सिन उपलब दो सके उन्होंने कहा कि नईम बईकरों की जान बचाना पहली प्राथ मिक्ताइस के लिए जो भी इंतजाम आवस्चक हैं उन्हें करना चाहिए गणेशनाईक ने इसलम इलाकों में वैक्सिनेशन रेजिस्टेसन चालू करने और मानसून से जुड़े कारियों को जल्द पूरा करने पर भी जोड़ दिया बीजेपी ने ता विधायक गणेशनाईक ने आज बन पायक्त से मुलाकात में नौइमबाईकरों के लिए जल्द से जल्द कोरोना वैक्सिन देने की मांग की उन्होंने राज़ और केंदर सरकार की वैक्सिन पर आस्रित रहने की बजाय नीजी कमपनियों से वैक्सिन मंगाने पर जोड़ दिया बीजेपी विधायक नविस्वास के साथ कहा कि आज नौइमबाईकरों को फ्री वैक्सिन दो बदले में नौइमबाईकर उसका पैसा भी लोटा देंगे उन्होंने माईडिसी में बंद पड़े आक्सिजन प्लांट को भी चालू करने की मांग की आयुकत से चर्चा के दोरान गनेशनाइक ने कहा कि यदि ऐसे प्लांट रियक्टिवेट किये जाते हैं तो आक्सिजन की कमी से जूज रहे नौइमबाई के मरीजों की जान बचाने में मदद मिलेगी उन्होंने कहा कि नौइमबाईकरों को कोरोना से बचाना पहली प्राथ मिकता है और इसके लिए जो भी जरूरी मेडिकल इंतजाम है उन्हें मनपा के बजट से किये जाने की जरूरत है गनेशनाइक ने सीटकों से 25 क्रोड की मदद लेने की अपनी मांग को दोराते हुए आयुक्त से पत्र विवहार करने की दुबारा अपील की गनेशनाइक ने स्लम इलाकों में वैक्सिनेशन रजिश्ट्रेशन चालू करने और मानसून से जुड़े कारियों को भी जल्द पूरा करने पर जोड़ दिया आये सुनाते हैं आयुक्त से मुलाकात के बाद उन्होंने और क्या कुश कहा केंदर सरकार फ्री किसको देगी राजय सरकार किसको देगी इस पर डिपेंडना रहते हुए नई मुमे जनता के लिए जितनी भी नईविक जनता है उतने कॉंटम में जो वैक्सिन निर्मान करने वाले जो उद्दुक है उनसे अप रजिशिशन उनके आ करो और वो सबको फ्री में देदू ऐसी मैंने मांग की है और जरौत पड़ी तो नई मुमे की जनता ये जितना पैसा कर्चा हुआ है उतना पैसा महा पलिका को देगी इतना ही गारंटी मुझे है साधारान आटवड़या मदे मानने शिल्कोच एमडी त्याना मी मतलेला है कि नई मुम्बई माहन अगर पाली के ला कोविड सेंटर उभारने करता पंच्विस कोट रूपे द्या मदल्या काला मदे तांचे माजे काई काड़बेट टेलिफोनिक सुदा हूँ शकली नाही मानने आयुकत मोदयाना मी तेरा सांगित ने के मी तुमला पत्रियत्याचा तुभी पाट पुरा वकरा भविशा काला मदे नैमुंबई चा जमिनी वर शिड़कों चा गुबार नी जाली जर इतल्या लोकाना दर त्याटिकनी सिड़कों जे मदत योग्यवली होनार नसेल अन्ने लोकाना दिलाचा पुड़ दूखी नाही परण्तु नईमूमाई महान अगर पाली का शेतर परुवेल महान अगर पाली का शेतर और गभ्रामिन शेतर यहाँ लोकाना सुधा सिड़कों नी मदत करलाबपाई जे आशी मागनी मी किली जो पटी भागात रानारे लोकान करड़े के कुटली मोबार सुधा काई लोकान करड़े नाइत तेलोग आशी के बुकिंग करू शकत नहीं अनि मुनुन त्या टिकानी रजिसिशन करने करता तेनी मागनी के लिली आहे गौर तलब है कि गनेशनाई की मनपायुक्त के साथ या चालिस में मुलाकात है जब से कोरोना की महमारी और लॉकडाउन की तबाही सुरू हुई है तब ही से वे नईमबाय करों को बचाने के लिए लगातार प्रशासन को जगाने और इंतजाम कराने में जुटे हैं इसमें कोई दोर आये नहीं कि बीजेपी नेता गनेशनाई की लगातार मांग और पहल के बाद ही मनपा प्रसाशन तमाम इंतजाम करने के लिए सक्री और सफल हो सका है जाहिर उनकी पहल नविम भैकरों की जान बचाने में मददगार बन रही है ब्योरो रिपोर्ट टीवी वन इंडिया